हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो Rajasthan Police constable का एक और मॉडल पेपर, आज का मॉडल पेपर है बावन, यानी इससे पहले इक्यावन नहीं देखें तो प्ले स्टोर पर जाकर आप लोग देख सकते हैं। और 10 मिनट का हमेशा की तरह आपको टाइम मिलेगा और टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने, तो जो भी आपका स्कोर रहे लास्ट में कमेंट करके आप जरूर बताना कि कितने क्वेश्चंस आपने सही किए हैं, और लाइक जरूर कर देना क्योंकि हमारा टारगेट है सौ टेस्ट का, तो अभी तो बावन ही हुए हैं, एक फिफ्टी और लगानी है एग्जाम से पहले पहले। और रिवीजन करने के लिए अगर आपको पीडीएफ लेनी हो तो कहाँ पर मिलेगी, टेलीग्राम पर। ये नाम सर्च कर लेना Prahlad Saran सर के नाम से, सारी पीडीएफ आपको वहीं पर मिलेगी। तो चलिए करें शुरुआत क्वेश्चन नंबर एक से और अपना स्कोर काउंट करते रहना सारे के सारे। और रात को डेली आठ बजे हमारा लाइव टेस्ट होता है, तो वो भी डेली ज्वाइन करें। टॉपिक वाइज सीरीज है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। पहला है कि हमारे भारतीय संविधान में जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो किस में सन्निहित है, किस को अधिकार, अवशिष्ट शक्तियां जो है वो संसद के पास होती है। अनुच्छेद अगर आपको याद है, संविधान का एक अनुच्छेद होता है दो सौ अड़तालीस, ठीक है, जिसमें अवशिष्ट शक्तियों का उल्लेख किया गया है। और अवशिष्ट शक्तियां जो है इन पर विधि बनाने का, कानून बनाने का जो अधिकार होता है वो किसको होता है, संसद को होता है, यानी बी आपका सही आंसर। अगला है कि किस नृत्य का प्रारंभ जो है एक पुरुष हाथ में छाता और एक तलवार लेकर करते हैं। यह किस नृत्य की विशेषता कह सकते हो कि एक हाथ में तलवार और एक हाथ में छाता, ये वालन नृत्य की विशेषता है। और वालन नृत्य जो किया जाता है ये गरासिया जनजाति के द्वारा किया जाता है। गरासिया जनजाति का घूमर कहलाता है, बिना वाद्य यंत्र के होता है और धीमी गति से किया जाता है। अगला है कि गौरी का नवीन रूपांतरण यानी पशु गायत्री किससे संबंधित है? पशु गायत्री का संबंध है वह भानु भारती से। और गौरी लोकनाट्य जो है, गौरी लोकनाट्य किया जाता है भील जनजाति में, मेवाड़ वाले क्षेत्र में, और ये सबसे प्राचीन लोकनाट्य है, याद रखेंगे। और लोकनाट्यों का मेरू नाट्य भी कहलाता है। अगला है कि घुघरे मेले का आयोजन है वो आदिवासी किस महीने में करते हैं? घुघरा मेला जो बढ़ता है ये पौष माह में, यानी राइट आंसर आपका सी है। और शारदा मंदिर राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? शारदा मंदिर बना हुआ है पिलानी में। अब आप कमेंट करके बताएंगे पिलानी राजस्थान के किस जिले में आता है, ठीक है, बी आपका सही। अगला कि ऐसा कौन सा संप्रदाय है जिसमें राम की भक्ति और पूजा कृष्ण की भांति उन्हें रसिक मानते हुए की जाती है? ठीक है, राम की भक्ति और पूजा कृष्ण की भांति उन्हें रसिक मान के करते हैं, और ये होता है रामानुज संप्रदाय में, रामानुज संप्रदाय में। तो राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है कि अलख पचीसी या परमार्थ विचार ये ग्रंथों के नाम है, और इन ग्रंथों की रचना है वो किस संत के द्वारा की गई है? तो अलख पचीसी और परमार्थ विचार हैं चतुर सिंह जी के, यानी डी आपका सही। रूठी रानी पुस्तक की रचयिता कौन है? रूठी रानी पुस्तक जो लिखी थी वो केसरी सिंह बारठ ने लिखी थी। रूठी रानी का महल है वो तारागढ़ के दुर्ग में बना हुआ है, एक जैसमंद झील के किनारे पर है। रूठी रानी जिनका वास्तविक नाम था उमादे, अगर आपको याद है, और ये मारवाड़ के जो मालदेव थे उनकी धर्मपत्नी थी। विटामिन शब्द है वो किसने प्रतिपादित किया था? विटामिन शब्द है वो किसके द्वारा दिया गया था? फंग के द्वारा, यानी बी आपका सही। और चाय में लाल रस्ट रोग है वो किसके कारण होता है? लाल रस्ट रोग जो होता है जैसे वो होता है हरे सेवाल, हरे सेवाल की वजह से, तो राइट आंसर आपका सी है।
अगला कि आंख की दूरदृष्टि की बीमारी किसके कारण होती है? आंखों में दूरदृष्टि बीमारी ये होती है नेत्र गोलक के छोटा हो जाने की वजह से, नेत्र गोलक के छोटा होने की वजह से, यानी सी आपका सही। और कौन सा धातु जल में डालने पर तैरने लगता है? तो इनमें से कैल्शियम जो है इसको जल में डालने पर क्या होता है, तैरने लग जाता है, यानी डी आपका सही। और सिंधु नदी की लंबाई उतनी है जितनी ब्रह्मपुत्र नदी की है, तो लंबाई इसकी कितनी है? तो इनकी लंबाई आती है लगभग 2900 किलोमीटर, यानी 2900 किलोमीटर, यानी सी आपका सही। और इनमें से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी। आप कमेंट करके बताओ कि राजस्थान का शोक किस नदी को कहा जाता है। और निम्नलिखित वैदिक संहिताओं में से भारतीय संगीत का उद्गम किससे माना जाता है, किससे खोजा गया है, या फिर कौन सा वेद है जो भारतीय संगीत का जनक कहलाता है? तो सामवेद, सामवेद भारतीय संगीत का जनक कहलाता है, बी आपका सही। लाखों का दान करने के कारण किसे लाख बख्श के नाम से जाना गया था? लाख बख्श है वो कहा गया था कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक जिन्होंने भारत में गुलाम वंश की नींव रखी थी, सल्तनत काल की शुरुआत जो हुई थी, एक आपका सही। अगला कि कुतुब मीनार की पांचवी मंजिल का निर्माण किसने करवाया था? यानी पांच मंजिला है। देखो शुरुआती टाइम पर क्या होता है, इसका निर्माण करवाया था ऐबक ने, प्रारंभ में इसका निर्माण करवाया था ऐबक ने, जो एक मंजिल है। इसके बाद में दूसरी, तीसरी और चौथी मंजिल जो बनवाई थी वो बनवाई थी इल्तुतमिश ने, ठीक है, इल्तुतमिश ने। पांचवी जो बनवाई थी वो बनाई थी फिरोज शाह तुगलक ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पर डी आपका सही है। और सन अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ होने वाले शक संवत के संस्थापकों ने, एक तो ये बहुत बार की शक संवत की स्थापना अठहत्तर ईस्वी में हुई थी और कनिष्क के द्वारा शुरुआत की गई थी, सी आपका सही। ओके, अतारकिन का दरवाजा कहाँ पर है? नागौर में है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? आ तो सॉरी, अतारकिन का दरवाजा बनाया था इल्तुतमिश ने, यानी डी आपका सही। और वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन बने थे? राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष थे न्यायमूर्ति फैजल अली। राजस्थान का जो सातवां एकीकरण हुआ था वो इन्हीं की सिफारिश पर हुआ था। और किसके संपादन में अजमेर में त्याग भूमि का प्रकाशन हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। त्याग भूमि समाचार पत्र जो कि अजमेर से निकलता था, उन्नीस सौ अट्ठाईस में इसकी शुरुआत हुई थी। और किसके निर्देशन में हुई थी ये बताना है, तो हरिबाबू उपाध्याय जी, सी आपका सही। राजस्थान के कौन से जिले हैं जिनका जनसंख्या घनत्व है सौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम है? राजस्थान का जो है वो है दो सौ व्यक्ति। और राजस्थान के तीन जिले ऐसे हैं, जैसलमेर जिसका सत्रह है सबसे कम, फिर बाड़मेर और फिर बीकानेर है, सर्वाधिक है जयपुर का। अगला है कि बांसदरा की पहाड़ियां किस अभ्यारण्य में है? सज्जनगढ़ अभ्यारण्य में है। सज्जनगढ़ का जो महल है वो बांसदरा पहाड़ी पे ही बना हुआ है, सी आपका सही। और बर या बारदर्रा कहाँ पर स्थित है? बर या बारदर्रा वैसे पाली में आता है अजमेर वाले क्षेत्र के साथ में, तो ये मध्य अरावली में है, यानी सी आपका सही।
राजस्थान में थोनवेट जलवायु प्रदेश ई ए डी में कौन सा क्षेत्र नहीं आता? थोनवेट ने राजस्थान की जलवायु को चार भागों में डिवाइड किया था, उसके लिए एक भाग था ई ए डी, जिसमें राजस्थान का बाड़मेर वाला जिला आता है, जैसलमेर है, जोधपुर भी है, लेकिन हनुमानगढ़ नहीं आता। ठीक है, राइट आंसर आपका डी है। और सुमिलित करना है कौन सा जोड़ा सही नहीं है। भोगली, भोगली कहते हैं स्त्रियों के द्वारा नाक में पहने जाने वाले एक आभूषण है, तो ये बात सही है। सटका क्या होता है? स्त्रियों के द्वारा कमर में पहने जाने वाला एक आभूषण है जो कि सटका कहलाता है, ये भी सही है। हिरनामेन क्या होता है? महिलाओं के द्वारा नाक में पहने जाने वाला एक आभूषण होता है, नहीं, हिरनामेन नाक का आभूषण नहीं होता है, ये पैर का होता है। ठीक है, तो ये गलत हो गया। और बचूरिया होता है कान में पहने जाने वाला आभूषण, तो ये भी सही है। तो गलत जोड़ा कौन सा है? सी आपका गलत है। और झालीबाव बावड़ी और मामदेव का कुंड किस दुर्ग में है? झालीबाव बावड़ी और मामदेव का कुंड जो है ये कुंभलगढ़ के दुर्ग में है। कुंभलगढ़ का दुर्ग है राजसमंद में कुंभा ने बनवाया था। और यहाँ पर झाली रानी का मालिया महल भी बना हुआ है, कुंभ स्वामी जी का विष्णु का मंदिर भी है, उड़ना राजकुमार पृथ्वीराज की छतरी भी यहीं पर है। और जालोर का ढोल नृत्य किस शैली में है? ढोल बजाने की शैली जो होती है उसे कहते हैं थाकना शैली। ढोल नृत्य होता है विवाह के टाइम पर, और कहाँ का है? जालोर का। आप बताओगे कि ढोल नृत्य को प्रकाश में लाने का श्रेय किसे जाता है? और हंस प्रजाति के पक्षियों में सबसे लाडला कहा जाने वाला पक्षी है ग्रेलैंड गूज, किस अभ्यारण्य में देखने मिलता है? तो ताल छापर अभ्यारण्य। ताल छापर अभ्यारण्य है चूरू जिले में, जो कृष्ण मृग और कुर्जा पक्षी के लिए प्रसिद्ध है। रेगिस्तान में वन्य प्रजातियों को एक ही स्थान पर रखने के लिए डेजर्ट जू बनाया गया था, और डेजर्ट जू जो बना है ये कहां पर है? बिछवाल में। बिछवाल है बीकानेर जिले में, तो एक आपका सही। और राजस्थान का दूसरा सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? देखो सबसे छोटा है सरिस्का ए, और दूसरा सबसे छोटा है वो है सज्जनगढ़, उसके बाद में ताल छापर आ जाता है, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। और कौन सा अभ्यारण्य से मानसी और वाकल और सोम नदियों का उद्गम होता है? मानसी वाकल नदियों का उद्गम होता है फुलवारी की नाल अभ्यारण्य जो कि उदयपुर में है। और राजस्थान में वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर कब लागू हुआ था? एक तो यही क्वेश्चन आया था आपकी वीडियो में कि वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम कब का है? उन्नीस सौ बहत्तर का लागू हुआ था ये एक सितंबर उन्नीस सौ तिहत्तर को। ठीक है, राजस्थान की बात करें, देखो राजस्थान में ये एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को, अगर भारत में पूछे तो भारत में हुआ था नौ सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को, तो भारत में ये और राजस्थान के लिए दो नंबर ऑप्शन। अगला है कि राजस्थान में हुन हुंकार तोप जो है वो किस जिले में है? हुन हुंकार तोप जो है ये रखी हुई है धौलपुर में, बी आपका सही। और पश्चिमी राजस्थान में खुशी अथवा गम के अवसरों पर अपने निकट संबंधियों और मित्रों के मेल मिलाप के लिए किया गया आयोजन क्या होता है, क्या कहलाता है? यानी कोई भी दुख की घड़ी या खुशी की घड़ी होते हैं, दोस्त लोग हैं, मित्रगण हैं, रिश्तेदार मिलने के लिए आते हैं, ये कहलाता है रियान। और तनसुख क्या है? तनसुख किसका नाम है? ये एक अंगरखी का नाम है, यानी सी आपका सही। अगला है कि दो या चार लड़ी के गले में पहने जाने वाला हार क्या कहलाता है? दो या चार लड़ी का जो हार होता है उसे कहते हैं हांसला, यानी एक आपका सही। इनमें से कौन सा सबसे बड़ा लोकवाद्य है? सबसे बड़ा लोकवाद्य आता है टामक लोकवाद्य। और आप बताओगे सबसे छोटा कौन सा होता है, कमेंट कर देना।
मेवाड़ का उदारक किसे कहा जाता है? मेवाड़ का उदारक कहते हैं राणा हमीर को, वीर राजा विषम घाटी पंचानन के नाम से जिन्हें जानते हैं, जिन्होंने 1326 में सिसोदिया शाखा की नींव रखी थी, यानी राणा शाखा की नींव रखी थी। और मेवाड़ का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? मेवाड़ का भीष्म पितामह कहते हैं कुंवर चूड़ा को, जिन्होंने अपने पिता के लिए विवाह छोड़ा था, राणा लाखा के बेटे थे। और अगला है कि मारवाड़ का प्रताप किसे कहा जाता है? मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं करने वाले अंतिम शासक थे राव चंद्रसेन, जिन्हें मारवाड़ का प्रताप, बुला बिसरा राजा, वीर समर्थी शासक, महाराणा प्रताप का अग्रगामी, महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक भी कहते हैं। और महाराणा कुंभा के द्वारा निर्मित करवाया गया कुशाल माता का मंदिर कहाँ पर है? कुशाल माता का मंदिर है बदनौर में। बदनौर बना हुआ है भीलवाड़ा जिले में, तो सी आपका सही। राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र रोक फास्फेट खनिज के लिए प्रसिद्ध है? रोक फास्फेट खनिज लिखता है झामर कोटड़ा से, और ये डाकन नहीं है, सॉरी मैं स्पष्ट है, झामर कोटड़ा है जो कि उदयपुर में, डी आपका सही। और भील आदिवासियों के गुरु गोविंद गुरु का संबंध किस स्थल से है? गोविंद गुरु का संबंध आता है मानगढ़ से। गोविंद गुरु जिन्होंने एक संस्था की स्थापना की थी संभ सभा की सिरोही में अठारह सौ तिरासी में, और इन्हीं के अनुयायी कहलाए थे भगत, और भगत से हुआ था भगत आंदोलन, जो कि मानगढ़ की पहाड़ी पर घटना घटित हुई थी। राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहते हैं, मानगढ़ है बांसवाड़ा में। निम्न में से कौन प्रथम राजस्थान रत्न से सम्मानित शख्सियत नहीं है? राजस्थान रत्न से सम्मानित कौन नहीं है? विजयदान देथा जी हैं, गौरी देवी नहीं है, जगजीत सिंह जी हैं और कोमल कोठारी जी भी हैं, तो बी हो जाएगा राइट आंसर। रेगिस्तान का कल्पवृक्ष किसे कहा जाता है? तो खेजड़ी को कहते हैं, स्थानीय भाषा में जाटी कहते हैं, धार्मिक ग्रंथों में समी कह देते हैं। मेवाड़ में भील जाति के लोग पीपल के पेड़ को साक्षी मानकर विवाह करते हैं, इस विवाह को क्या कहा जाता है? ये कहलाता है हाथी बेड़ो। और अगला है कि मेवाड़ भील जाति के लोग पीपल के पेड़ को साक्षी मानकर विवाह करते हैं, तो इस विवाह में जो जीवन साथी होते हैं यानी पति पत्नी होते हैं उसे क्या कहते हैं? विवाह तो कहलाता है हाथी बेड़ो, और पति पत्नी जो होते हैं उसे कहते हैं हरजलाड़ी, यानी डी हो जाएगा आपका राइट आंसर। तो ये थे इक्यावन क्वेश्चन, कितने सही के कमेंट करके बताओ। पीडीएफ लेनी है तो टेलीग्राम पर ये लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, और ये ऐप है एग्जाम नगरी के नाम से, डाउनलोड नहीं किया तो कर लीजिए, जहाँ पर आपको फ्री टेस्ट सीरीज मिलेंगे। और रात को डेली आठ बजे हमारा लाइव टेस्ट होता है टॉपिक वाइज, तो वो भी आपको जरूर ज्वाइन करना है। तो कर दीजिए लाइक शेयर, और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.